Dosto aj ke is video में हम जानेंगे voter id card के बारे में। तो रिसेंटली voter id card की तरफ से एक बहुत ही बढ़िया अपडेट आया है। तो क्या है अपडेट, तो सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों Voter Card के तरफ से जो अपडेट आया है आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी लोगों को ये काम करना पड़ेगा, अदरवाइज आपका जो voter id card है वो डिलीट भी हो सकता है। तो recently election commission of India के तरफ से बताया गया है कि अपने voter id card के साथ Aadhaar card link करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, अभी आप जिस तरह से Aadhaar card के साथ पैन कार्ड लिंक किए हैं उसी तरह से voter id card के साथ भी आपका Aadhaar card link करना पड़ेगा। और ये जो काम है कब से स्टार्ट होगा, बहुत जल्द अगस्त महीने की फर्स्ट वीक से voter id card के साथ Aadhaar card link करने का जो काम है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरा जो लोकल बी एल ओ है, तो जो बूथ लेवल एग्जीक्यूटिव होता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के तरफ से, तो मैंने उनसे बात किया है, तो उन्होंने भी ये कंफर्म किया है, उनका भी मीटिंग हो चुका है Aadhaar card के साथ Voter Card link करने के लिए। तो ऑफिशियली अभी अनाउंस कर दिया गया है दोस्तों, आप सभी लोगों को Aadhaar card के साथ Voter Card link करना पड़ेगा। तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन आता है किस तरह से लिंक करना पड़ेगा एंड कहाँ से करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाऊंगा किस तरह से घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से Aadhaar card के साथ Voter Card link कर पाओगे। तो इस वीडियो के एंड पे भी मैं आपको कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा किस तरह से लिंक होगा। तो दोस्तों अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है तो आपको गूगल प्ले स्टोर में चले जाना है एंड वहाँ से डाउनलोड करना है वोटर हेल्प एप्लीकेशन को। तो वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको रजिस्टर करना होगा। तो चलिए दोस्तों मैं आगे आपको मोबाइल के स्क्रीन पे लेकर चलता हूँ एंड वहाँ पर दिखाता हूँ किस तरह से वोटर हेल्प एप्लीकेशन के माध्यम से Aadhaar card and voter id card link कर पाओगे। हालांकि ये जो काम है अभी टेस्टिंग मोड पे चल रहा है, ऑफिशियली अगस्त महीने की फर्स्ट वीक से स्टार्ट होगा। तो उससे पहले मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं मोबाइल के स्क्रीन पे चला जाता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने वोटर हेल्पलाइन जो एप्लीकेशन है उसको मैंने इंस्टॉल करके रखा है। तो अभी ऐसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको एग्री पे क्लिक करना होगा, उसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। तो जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे देखिए यहाँ पर लैंग्वेज आपके हिसाब से आप चूज़ कर लेना, उसके बाद गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक करना होगा। तो क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर कहाँ पर आपको मिलेगा Voter Card के साथ Aadhar card link करने का ऑप्शन। तो दो तरीका है, तो दोनों ही तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए एकदम नीचे यहाँ पर है एक्सप्लोर, तो एक्सप्लोर पे आप जैसे क्लिक करोगे देखिए बहुत सारा ऑप्शन आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा इलेक्ट्रल ऑथेंटिकेशन फॉर्म सिक्स बी। तो यहाँ पर मैं आपको मार्क करके भी दिखाने की कोशिश करूँगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है इलेक्ट्रल ऑथेंटिकेशन फॉर्म सिक्स बी, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक कर लिया देखिए voter helpline election commission of India, कुछ इस तरह का ऑप्शन आपके सामने फिर से आएगा। यहाँ पर देखिए लेट स्टार्ट है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो जैसे ही मैंने क्लिक कर लिया देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आया है, do you already have a voter ID number, yes और नो। अगर आपके पास already voter ID card number है तो येस करना है, नहीं तो नो पे क्लिक करना है। सिंपल बात है, अगर आप aadhaar card के साथ Voter Card link करने की कोशिश कर रहे हो तो आपके पास voter id card नंबर होगा। तो यहाँ पर येस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए नीचे नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों उसके बाद देखिए यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट करना होगा, जो भी आपका स्टेट है। तो मैं फिलहाल वेस्ट बंगाल को सिलेक्ट करूंगा क्योंकि मेरा जो स्टेट है वेस्ट बंगाल है। उसके बाद देखिए यहाँ पर enter your voter ID card number, तो यहाँ पर जो भी आपका voter id card नंबर है एंटर करने के बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है दोस्तों फेच डिटेल्स, तो इस फेच डिटेल्स पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने आपका डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद देखिए नीचे एक ऑप्शन है प्रोसीड, तो इस प्रोसीड पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे दोस्तों आपको नेक्स्ट प्रोसेस में लेकर चले जाएगा। तो दोस्तों अभी जो voter id card के साथ aadhaar card link करने का काम है स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी टेस्टिंग चल रहा है। तो अगस्त महीने की फर्स्ट वीक में यह ऑप्शन लाइव हो जाएगा, आप सभी लोग काम कर पाओगे। अभी आप ट्राई करके देख सकते हो, कुछ कुछ टाइम पे यहाँ पर डेटा फेच हो रहा है, कुछ कुछ टाइम पे नहीं हो रहा है। तो मैंने बहुत बार देखा है यहाँ पर एरर आ रहा है, तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है दोस्तों। जब भी ये फुल स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको एक डिटेल्स वीडियो बना के स्टेप बाय स्टेप लिंक करके दिखा दूंगा। तो अभी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो एंड प्रोसेस को देख के रख सकते हो। तो दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, जैसे ही ये काम स्टार्ट होगा मैं एक डिटेल्स वीडियो बना के तुरंत आपको सूचित कर दूंगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई अपडेट दूं तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको देना था। तो ये वीडियो कैसा लगा है comment करके ज़रूर बताइए एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।